दोस्तों, हम लोग अपने बालों को खूबसूरत और घना बनाने के लिए बाज़ार से काफ़ी सारे महंगे प्रोडक्ट लाते हैं और ब्यूटी पार्लर भी जाते हैं, सैलून जाते हैं, स्पा कराते हैं, लेकिन बालों की समस्या जो होती है उससे छुटकारा नहीं मिल पाता है। बालों में डैंड्रफ पड़ जाता है, बालों की जड़ों में अक्सर कई लोगों को सफ़ेद पपड़ी सी जम जाती है, जिसकी वजह से बाल काफ़ी टूटते हैं और धीरे-धीरे आदमी बिल्कुल गंजा हो जाता है। और गंजा कौन दिखना चाहता है? आदमी कितना भी खूबसूरत हो, अगर वो गंजा है और या बाल उसके अच्छे नहीं हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। हम सब अपने गिरते हुए बालों से, दो मुँहे बाल होते हैं, असमय सफ़ेद बाल होते हैं, इन सारी चीज़ों से काफ़ी परेशान रहते हैं। दोस्तों, हम लोग इस बात से अनजान रहते हैं कि हमारे किचन में ही ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इन सारी चीज़ों से हमें निजात दिला सकती है। उनमें से एक है मेथी। आयुर्वेद में भी मेथी के औषधि गुणों का बहुत सारा उपयोग बताया गया है। ये देखिए, ये मेथी है। मेथी में भरपूर मात्रा में पोटेशियम मिलता है, जो हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इससे हमारे बालों की जितनी भी समस्याएं हैं काफ़ी हद तक कम हो जाती हैं। इसमें बहुत सारी मात्रा में प्रोटीन भी मिलता है, जो हमारे बालों के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें vitamin A, K, C, iron, calcium, folic acid जैसे काफ़ी सारे पौष्टिक तत्व भी पाए जाते हैं, जो हमारे ख़राब बालों में जान डाल देते हैं और उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होने लगती है। डैंड्रफ की भी समस्या से भी हमें निजात दिलाता है। मेथी के दानों का हेयर पैक बनाकर अगर हम अपने बालों में कुछ समय तक यूज करें और धैर्यपूर्वक इस्तेमाल करें तो इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको मिलेगा। आप इस हेयर पैक को बिल्कुल निसंकोच होकर कुछ दिनों तक आंख बंद कर कर यूज करें। ये ना देखें कि ये हमें कितना फ़ायदा पहुंचा रहा है, बल्कि आप ये सोचें कि आप इतने सालों तक जो शैम्पू, कंडीशनर और जेल वगैरह जो भी बाहर के महंगे प्रोडक्ट हैं वो आपने यूज किए हैं, जिसका रिजल्ट आपको क्या तुरंत मिला है? नहीं ना। तो फिर इसको भी कुछ समय तो दीजिए और यूज करिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि हमारा ये वीडियो कैसा लगा आपको। तो अब आइए देखते हैं मेथी का हेयर पैक कैसे बनता है। मेथी का हेयर पैक बनाने के लिए तीन बड़े चम्मच मैंने मेथी लिया है, जिसे मैंने रात भर पानी में भिगा दिया था। इसे खूब अच्छी तरह से फूल जाना चाहिए। ये देखिए, मेथी की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे रात भर पानी में भिगा दें। मेथी के दानों को अच्छी तरह से फूलना ज़रूरी है, क्योंकि जितनी अच्छी तरह से ये फूला रहेगा उतना ही बारीक इसका पेस्ट बनेगा।
यहाँ पर मैंने एलोवेरा भी लिया है। ये देखिए, एलोवेरा हमारी स्किन और बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब आइए इसके अंदर के भाग को चाकू से काट कर निकालते हैं। इस तरह से किनारों से इसे कट कर लें और बीच से इस तरह से कट करें। इससे क्या होता है कि आसानी से इसके बीज वाला भाग जो है वो निकल आएगा। इस तरह से इसे निकाल लें। एलोवेरा के जेल को मैंने निकाल लिया है। अब आइए इसको पीसते हैं। अब मिक्सी के जार में एलोवेरा जेल और मेथी को डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, इसका पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। इसे मैं दिखाती हूँ, देखिए किस तरह का पेस्ट तैयार होना चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल महीन और बारीक होना चाहिए। अगर आपको पीसते समय पानी थोड़ा कम लगे तो इसमें दो या तीन चम्मच पानी और ऐड कर लें। पेस्ट बनाते समय ध्यान रखें कि ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, इतना ही पतला रहे कि आसानी से बालों में लगा सके। ये देखिए, ये मैं दिखा रही हूँ, इस तरह का पेस्ट तैयार होना चाहिए। अब इसमें डालूँगी दो चम्मच नारियल का तेल। नारियल का तेल आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं जो आपको सूट करता हो। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जैतून का तेल। जैतून का तेल हमारे स्किन और बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये विटामिन ई का कैप्सूल है, इसे मैं इसमें मिला दे रही हूँ। ये आसानी से मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है, आप इसे ले लें। ये बालों और स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये देखिए, घर का बना हुआ मेथी का हेयर पैक बिल्कुल बनकर तैयार है। आप इसे अपने बालों के जड़ों में अच्छी तरह से लगाएं और आधा घंटा ऐसे ही लगे रहने दें। अगर आपके पास समय हो तो एक घंटे के लिए इसे लगा रहने दें, इससे रिजल्ट काफ़ी अच्छा आएगा। फिर इसे अच्छे तरह से शैम्पू करके धुल लें। अगर आप ऐसा कुछ दिनों तक करेंगे तो आप देखिएगा कि आपके बाल काफ़ी घने, मुलायम और चमकदार हो गए हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद।